सूरज अभी भी आलस में था, अभी उसने पहली किरण भी फेंकी नहीं थी धरती की तरफ, जब हम अपनी कार से सुबह सुबह निकल गए। हमें जाना था जबलपुर, और जितनी जल्दी निकले व्यक्ति उतना ट्रैफिक, हेवी ट्रैफिक से पहले तेज चला सकते हैं, इसलिए हम निकले थे जिससे कि हम जबलपुर तक बहुत आसानी से जल्दी पहुंच जाएं। तो चूंकि हम बहुत जल्दी निकल गए थे तो मुश्किल से सवा घंटे में हमने महाराष्ट्र का बॉर्डर क्रॉस कर लिया और मध्य प्रदेश में एंट्री में पहला जो नगर आता है, हल्का छोटा सा नगर, उसका नाम है खवासा। तो हम वहाँ पहुँच गए और खवासा में है तो वो उनींदा नगर, ऐसा लगता है जैसे it's a sleepy town, लेकिन कुछ चीज़ें अलग सुबह शुरू हो जाती है वहाँ। एक तो जैसे ही आप खवासा में एंटर करो तो दोनों तरफ, बाईं तरफ और दाईं तरफ दुकानें हैं। दाईं तरफ जो दुकानें हैं उनमें चीज़ें मिलती हैं, आप खरीद सकते हैं। बाईं तरफ हालांकि वैसा नहीं है, बाईं तरफ ज़्यादातर ढाबे बने हुए हैं जहां आप उतर के आप चाय पी सकते हैं या कचौड़ी या समोसा या जो भी बना हो वो खा सकते हैं। तो चूंकि ये यहाँ खाने की चीज़ें मिल जाती हैं, चाय मिल जाती है, और फिर उसके बाद में दूर दूर तक कोई चाय का ढाबा आपको मिलता नहीं, तो हम यहीं उतर जाते हैं हमेशा। उस दिन भी हमने ये किया। तो हम जो पहला ढाबा था उसी के सामने हमने कार लगा दी अपनी और वहाँ चले गए। सामने ही थोड़ी दूर पे कढ़ाई थी, उससे जो गंध आ रही थी उससे हमें ये महसूस हो रहा था कि शायद मंगोड़े बन रहे हैं। फिर हमने वहाँ जाके देखा तो मंगोड़े ही बन रहे थे। तो हम हमने सोचा कि सबसे बढ़िया यही होगा कि हम थोड़े मंगोड़े खा लें क्योंकि अभी अभी बन रहे हैं। तो हमने चाय और मंगोड़े का ऑर्डर दे दिया और हम जहाँ बैठने की थोड़ी जगह थी, कुर्सियाँ लगी हुई थी, टेबल था, तो हम कुर्सियों पे जाके बैठ गए, मैं और मेरा मित्र। तो हम बैठ गए वहाँ इंतज़ार करते हुए कि जब परोस देंगे तो हम अपना काम खा पी के फिर निकल लेंगे। अब मैं आपको ज़रा एरिया बता दूं, समझा दूं कि हम कहाँ बैठे हैं और ढाबे में क्या-क्या है। तो हम जहाँ बैठे थे, मान लीजिए कि ये जो काउंटर है वो दाईं तरफ है, मतलब हमारे बैठने के बाद हमारी दाईं तरफ है। तो आप ढाबे में एंटर हुए, उसके बाद में वो काउंटर है वहाँ, और उस काउंटर पे एक व्यक्ति बैठा हुआ है जो कि उस ढाबे का मालिक है। और उस व्यक्ति के सामने जो टेबल है, लंबी सी टेबल, उस पे दोनों तरफ, उस व्यक्ति के दोनों तरफ, एक तरफ परात में, बड़ी सी परात में ताज़ा बनाया हुआ आलू पोहा है, और उस व्यक्ति की दूसरी तरफ एक परात में एक टेकड़ी बनी हुई है कचौड़ियों की। और ये बंदा जो है ढाबे का मालिक है, वो ऊँघ रहा है, क्योंकि जब तक हलचल शुरू नहीं होती तब तक वो वहाँ बैठा बैठा सोच सकता है, कोई कार बात है ही नहीं। तो ये दृश्य था। और हमारे सामने सड़क थी जिसके, जिसको लेकर हम जबलपुर जा सकते थे, और उस सड़क के उस पार दुकानें थीं जिनमें आप छोटी-छोटी वस्तुएं किराने की या साबुन या ये ऐसी चीज़ें, ब्लेड, रेजर, ये सब खरीद सकते थे। अब हम इंतज़ार कर रहे हैं चाय और मंगोड़े का। तो बैठे-बैठे व्यक्ति कुछ तो करता ही है, और चूंकि बातों से मेरे, मुझे उकताहट हो रही थी तो मैंने बातें बंद कर दी, मैं सामने देखने लगा। सड़क पर से दुनिया भर की कारें जा रही थी और उन दुकानों में से एक दुकान का जो छप्पर था वो एस्बेस्टॉस शीट का था, और मेरे देखते देखते उस एस्बेस्टॉस शीट के ऊपर दो कौवे आके बैठ गए। तो मैं उन्हीं कौ-, कौवों को देखने लगा। वो कौवों ने कुछ किया नहीं, वो वैसे ही बैठे थे। बीच बीच में वो एक दूसरे को देख लेते थे, लेकिन उनकी नज़र लगी हुई थी हमारे ढाबे पे, जहाँ पर वो कचौड़ियाँ और आलू पोहा रखा हुआ था। लेकिन उन्होंने कुछ किया नहीं, वो देखते रहे। और फिर जब मुझे ऊब होने लगी ये देखते देखते कि ये तो कुछ हो ही नहीं रहा है, तो इनको देख के क्या करूं, तो वो जब ऊब होने लगी तब अचानक से उन दोनों में से एक कौवा उड़ा और उड़ के सीधा हमारे ढाबे पे आया, और वो गया आलू पोहे, पोहे की परात पर। तो उसने जैसे ही अपनी चोंच एक आलू के टुकड़े पे लगाई तो वो जो आदमी जो ऊँघ रहा था वो जाग गया, तो उसने उसको भगाया, क्योंकि वो तो उसका नेचुरल एक्शन था कि उसको भगाओ। लेकिन मैंने अभी तक आपको आधी बात बताई है जो हुई थी। ये जो कौवा था जो आलू पोहे की परात पे गया, ये जब वहां से उड़ा वो एस्बेस्टॉस के छप्पर से, जब ये आधी दूरी तय कर पाया था इस ढाबे के लिए, उसी समय दूसरा कौवा भी उड़ गया और वो भी ढाबे की तरफ आया। तो फिर हुआ ये कि पहला कौवा तो आलू पर चोंच मार रहा था और जो दुकानदार था वो उसको भगाने में लग गया था। इतने में दूसरा कौवा आ गया और वो कचौड़ी की ट्रे पे बैठा, और इसके पहले कि दुकानदार कुछ वर्क कर पाता, उसने एक कचौड़ी अपने पंजों में दबाई और उड़ गया। तो उस एस्बेस्टॉस के, के छप्पर पे दोनों कौवे फिर साथ में आ गए और फिर दोनों ने मिलके वो कचौड़ी खाई।
अब अगर आप देखें तो इसमें कुछ रखा नहीं है। एक कौवा वहाँ चोंच मार रहा था, दूसरा कौवा यहाँ चोंच मार रहा था। दूसरे कौवे को सफलता मिल गई, वो कचौड़ी लेके उड़ गया और पहले वाले कौवे को भगा दिया दुकानदार ने, तो वो भी उससे मिल गया और दोनों मिलके खाने लगे। लेकिन ये बात इतनी नहीं है। आप अगर इस चीज को ध्यान से देखिए तो पहला कौवा जो था वो एक छलावा था, वो गया आलू पोहे पे, और दूसरा कौवा तब आया जबकि ये दुकानदार पहले कौवे को भगा रहा था। तो चूंकि दुकानदार का ध्यान पहले कौवे पे था, इसलिए दूसरे कौवे को सफलता मिल गई कि वो कचौड़ी को अपने पंजों में दबा के भाग लिया वहां से। लेकिन अगर आप फिर इस चीज को देखें तो ये पूरा का पूरा जो है, जो हुआ है, ये योजनाबद्ध दिखता है कि उन दोनों कौवों ने आपस में अपने अपने मन में यह योजना बनाई और उस योजना को लागू किया और उस योजना के कारण उनको कचौड़ी पा जाने में सफलता मिली। लेकिन ये इतना भी नहीं है। अगर आप इसको फिर से देखें तो छलावा जो हुआ था, जो किया था इनने, वो इसलिए सफल हुआ क्योंकि दुकानदार पहले कौवे को उड़ाने लगा। तो ये योजना जो थी इनकी, इस योजना में ये अंतर्निहित था, ये जानते थे, इनको ये अनुमान था कि वो दुकानदार ऐसा करेगा, तो उस अनुमान को अपने मन में लेते हुए उनने ये योजना बनाई थी। इसलिए पहला कौवा आलू पोहे की तरफ गया, ये जानते हुए कि वो उसको भगाया जाएगा, और इरादा वही था कि उसको भगाया जाए। और दूसरा कौवा इसलिए पहले कौवे के बीच रास्ते में उसने उड़ना शुरू किया क्योंकि वो थोड़ा देर से वहां पहुंचना चाहता था। ये योजना है। तो जब दुकानदार पहले कौवे को भगाने में लग जाए तब ये दूसरा कौवा वहां पहुंचे। तो मैंने ये सोचा, लेकिन उसके बाद मैंने अपने दिमाग से इस ख्याल को झटक दिया, क्योंकि ये तो ऐसा हो रहा था जैसे कि जैसे कि कोई आदमी सोच रहा हो, और कौवों का दिमाग तो उतना नहीं होता जितना आदमियों का होता है। तो कौवे ऐसा योजना, ऐसी योजना कैसे बना सकते हैं, और ऐसी योजना जिसमें मानव का जो दृष्टिकोण है वो भी उसमें अंतर्निहित हो कि वो ऐसा करेगा, तो वो ऐसा करेगा इसलिए हम सफल होंगे। तो इतना दिमाग कौवों के पास में कहाँ होता है? ना, मैं तो यही सोचता था। तो खैर, इस चीज के महीनों बाद काकोली और मैं कान्हा गए और हम लोग अपने रिसोर्ट के बाहर चेयर्स और टेबल लगा के बैठे हुए थे। उसके बाद में मैं तो बियर पी रहा था, लेकिन फिर जब धूप हल्की सी बढ़ने लगी तो काकोली अंदर चली गई। मैं बैठा रहा क्योंकि मुझे बियर ख़त्म करनी थी।
अब चूंकि मैं अकेला था तो मेरा काम ये था मैं इधर उधर देख देखता रहूं, क्योंकि कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग तो नज़र आ ही जाता है। तो मैंने अपनी दाईं तरफ देखा जहाँ पे काफ़ी सारी घास थी। उस घास के अंदर तक जहाँ तक मेरी दृष्टि जाती थी वहाँ भी देखा। फिर उसके पीछे जो जंगल लगा हुआ था वहाँ देखा। फिर मैं अपनी बाईं तरफ देखने लगा तो मैं उसी ओर देख, देखता रहा काफ़ी समय। इतने में एक पक्षी जिसको हम आज इंडियन रोलर कहते हैं, जिसको पहले ब्लू जे कहा जाता था, जिसको हिंदी में हम नीलकंठ कहते हैं, तो मैं बैठा हुआ था एक हल्दा के झाड़ के नीचे। तो एक इंडियन रोलर वो आके उस हल्दा के झाड़ के नीचे की टहनी पे बैठ गया। अब मैं उसको देख रहा था क्योंकि वो देखने के लिए था वहाँ। फिर मैंने उसको ध्यान दिया तो उसके मुंह में एक बड़ा सा नट दबा हुआ था। मैंने सोचा कि कहीं से लाया होगा खाने खाने के लिए, लेकिन तत्काल कुछ ही क्षण में वो पंछी उड़ा और सामने हल्दा झाड़ के सामने एक और पेड़ हुआ करता था जो कि मर चुका था, तो उसको काट के सिर्फ उसका ठूंठ वहां नीचे का था और सालों साल वो ठूंठ वैसा का वैसे ही रहा। उस ठूंठ में एक गड्ढा था, तो ये पंछी उड़ा और जाके उस ठूंठ पे बैठ गया और फिर उसने ध्यान से उस छेद में उसने अपने मुंह से वो नट उसमें डाल दिया। उसके बाद वो वहीं बैठा रहा, लेकिन अचानक से वो बहुत चौकन्ना हो गया। तो मैंने ध्यान से इधर उधर देखा तो मेरी समझ में आया कि जब ये पहला जो इंडियन रोलर था, जब उसने वो नट उस छेद में डाला तो उसी समय एक और इंडियन रोलर वहीं आया, लेकिन वो उससे थोड़ा अंतर पे एक दूसरे पेड़ पे बैठा था। तो पहले इंडियन रोलर के बहुत ज़्यादा चौकन्ना होने का कारण मेरी समझ में आया कि उसको ये समझ में आ गया है कि दूसरे इंडियन रोलर ने उसको ऐसा करते हुए देख लिया है। खैर, मैंने थोड़ी बियर अपनी ग्लास में डाली और मैं उसको धीरे धीरे उसकी चुस्कियां लेने लगा। थोड़ी देर दोनों इंडियन रोलर अपनी अपनी जगह बैठे रहे। उसके बाद में जो दूसरा रोलर जो आया था, जो कि दूसरे वृक्ष पे बैठा था, वो उड़ गया और वो उड़ के गया दाईं तरफ। और जब वो उड़ गया तो उसके कुछ देर के बाद में ये पहला रोलर उस ठूंठ से उठ के उड़ गया, वो गया बाईं तरफ। तो मैंने बची हुई बियर में से और चुस्की ली और फिर जितनी बियर बॉटल में पड़ी थी, जो कि बिल्कुल थोड़ी सी बची थी, वो भी ग्लास में डाल दी कि भाई ख़त्म करते हैं बियर और चलते हैं। तो मैं फिर चुस्कियाँ ले रहा था, इतने में पहला रोलर वापस आया। अच्छा, मैं जानता था कि ये पहला रोलर है क्योंकि वो बाईं तरफ से वापस आया था, उड़ के गया भी उसी तरफ था, तो अभी जब आया तो वो बाईं तरफ से ही आया था, तो ये पहला ही रोलर होगा, ऐसा मैंने सोचा।
दूसरे रोलर का कोई नामो निशान नहीं था। तो इस पहले रोलर ने उस ठूंठ के छेद में अपनी चोंच डाली और एक नट अपने चोंच में बाहर निकाला और फिर वापस बाईं तरफ उड़ गया। तो मुश्किल से दो तीन मिनट के बाद में वो वहीं से वापस आया बाईं तरफ से ही, फिर ठूंठ पे बैठा, फिर से एक नट निकाला उस छेद में से, फिर उड़ के बाईं तरफ गया, फिर आया, फिर एक नट निकाला, फिर बाईं तरफ गया। तो ऐसे करते करते मैंने गिना कि उसने करीबन 22 से 25 नट निकाले होंगे। तो मेरे ये समझ में आया कि ये उसका स्टोर है, जहाँ ये वो खाने की चीज़ें जमा करता है जिनको वो बाद में खा सके। और इसको चूंकि दूसरे रोलर ने देख लिया है, तो अब इसके मन में ये है कि उसने चूंकि देख लिया है तो उसको मेरा स्टोर पता चल गया है, तो अगर उसको मेरा स्टोर पता चल गया है तो वो चुरा लेगा यहाँ से। तो इसके पहले कि वो चुराए, पहले रोलर ने अपना स्टोर खाली कर दिया। इसका मतलब उसके पास कोई और भी स्टोर होगा बाईं तरफ जहां वो गया था, तो अपना सामान शिफ्ट कर रहा था जिससे कि वो दूसरे रोलर को ना मिल पाए। अब आप अगर सोचें फिर से, तो ये वही हो रहा था जो कि उन कौवों ने किया था जो मैंने महीनों पहले जिनको देखा था, कि ये भी एक दूसरे का मन पढ़ रहे थे। तो पहले रोलर को ये समझ में आया कि दूसरा रोलर अब मेरा स्टोर जानता है और चूंकि वो जानता है इसलिए वो चोरी करेगा। तो ये फिर वही बात हो गई थी, इसको भी झटकना जरूरी था, क्योंकि यहाँ तक हम कैसे इतना सब सोच सकते हैं किसी पक्षी के बारे में। लेकिन हम लोगों को पक्षियों में काफ़ी इंटरेस्ट हुआ करता था, अभी भी है, लेकिन मैं पुराने समय की बात कर रहा हूँ। पुराना मतलब आज से छः सात साल पहले। तो हम लोग नागपुर में एक तालाब है जिसका नाम है अंबाझरी। अच्छा बड़ा तो नहीं कहेंगे, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा एरिया का तालाब है। तो उसके जो बैक वाटर्स हैं वहाँ पे बहुत सारे पक्षी आते हैं, तो हम उनको देखने बीच बीच में जाते थे, क्योंकि हमको फोटोग्राफी का भी शौक है, तो हम उनकी फोटोग्राफी करते थे। तो यहाँ हमारा सबसे ज़्यादा मतलब जिस पक्षी को हम कोसते थे वो पक्षी था रेड वाटल लैपविंग, जो कि एक अजीब सी आवाज़ निकालता है जिसको इंग्लिश में वो लोग डिस्क्राइब करते हैं did he do it.
Did he do it, did he do it, ऐसा। तो वो जो, ये जो पक्षी है ये बहुत डरपोक पक्षी लगता है और इसलिए बहुत ज़्यादा नज़र रखता है हर चीज़ पे। तो कोई भी आए जाए तो उसको पहले मालूम होता है। तो जब हम काफ़ी दूर हैं तभी वो आवाज़ें लगाना शुरू कर देता है, did he do it, did he do it. अरे भाई अभी तो किया कुछ ही नहीं है, डिड ही डू इट का कहाँ सवाल है, लेकिन वो शुरू हो जाता है did he do it, did he do it. और उस आवाज़ को सुन के, और वो उड़ भी जाता है तत्काल, उसका आवाज़ को सुन के और उसके उड़ने को देख के बाकी पंछी भी उड़ने लगते हैं। तो हमारी फोटोग्राफी की सारी योजना धरी की धरी रह जाती है। तो हम मनाते थे कि भगवान करे आज लैपविंग ना दिखे हमको वहाँ, लेकिन उनको तो दिखना ही दिखना है। तो खैर हम जितना उनके दूर से, बिल्कुल अगर वो यहाँ है तो हम बहुत दूर से ऐसे जाते थे जो कि उनको ना दिखे और दूसरी तरफ पहुँच जाए। खैर जो भी है ये लैपविंग है, लेकिन इनका बिल्कुल उल्टा बिहेवियर होता था एक दूसरे पक्षी का, जिसका नाम है ग्रीन बी ईटर, मक्खी खाने वाला या बी खाने वाला, ग्रीन रंग का ग्रीन बी ईटर। तो ये जो पक्षी है इसमें ऐसा लगता है कि बहुत साहस है, क्योंकि आप उसके पास तक पहुँच जाओ तो मैं तो उसके मुश्किल से जब वो दो फुट रह गया मुझसे वहाँ तक पास पहुँच गया हूँ और वहाँ से मैंने उसके फोटो खींचे हैं। उड़ा ही नहीं वो, जैसे कि उसको कोई खतरा महसूस ही नहीं हुआ मुझसे। लेकिन फिर मैंने एक चीज़ देखी, मतलब मैंने किया कुछ नहीं, वो देखने से ही एक्सपेरिमेंट जैसा हो गया वो। मैंने जो देखा वो ये था कि अब अंबाझरी में बैकवाटर्स में दो तरह के लोग आते हैं, एक जो कि सिर्फ देखने आते हैं पक्षी और दूसरे जो कि फोटोग्राफी करने आते हैं। तो मैंने जो देखा वो ये था कि जब कोई व्यक्ति बिना कैमरे के, क्योंकि वो सिर्फ देखने आया है, तो जब वो ग्रीन बीटर जहाँ बैठा है उसकी तरफ जाता था तो ग्रीन बी ईटर बहुत जल्दी उड़ जाता था। लेकिन अगर कोई व्यक्ति कैमरा लेके उसके पास जाए तो नहीं उड़ता। और ये मैंने इतनी दफा देखा, फिर मैंने खुद इतना किया जरूर कि मैं खुद बिना कैमरा के गया और फिर कैमरा के साथ गया, तो मेरे खुद की आप बीती भी वही थी कि जब मैं बिना कैमरा के वहाँ गया तो उड़ गया। फिर उसी, उसी टहनी पे वापस आके बैठा, तब मैं कैमरा के साथ जब गया तो नहीं उड़ा वो। तो मेरी ये समझ में आया इस, उसके इस बर्ताव से कि शायद उसको इतना समझ में आता है, मतलब उसके माइंड में ये समझ होती है कि जो व्यक्ति कैमरा लेके आ रहा है उससे कोई खतरा नहीं है मुझे, क्योंकि वो तो फोटोग्राफी करने आ रहा है। जो व्यक्ति बिना कैमरा के आ रहा है वो खतरनाक हो सकता है। लेकिन ये मैंने किसी को बोला नहीं, ये सारा जो मेरे मन में था, क्योंकि लोग हँसते कि ये क्या बात कर रहे हो तुम।
कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई पंछी सोचे और उस हिसाब से इस तरीके से सोचे और ऐसा बर्ताव करे, ऐसा हो ही कर सकता है। तो मैंने किसी से बोला नहीं। उसके एक वर्ष बाद मैं मिला एक वैज्ञानिक से जो पुणे में रहता था, जिसका नाम था डॉक्टर मिलिंद वाटवे। अब ये बहुत ही मावरिक साइंटिस्ट थे, मतलब किसी सीधी लकीर में जैसा साइंटिस्ट होता है उस रत्ती की लकीर पर काम करने वाला, वैसा नहीं, ये कहीं पे भी कुछ भी करते थे। ये जहां इनका मन लग जाए जिस चीज में, उसका खोजबीन करने लगे ऐसे। तो इनको, मिलिंद वाटवे को ग्रीन बीटर में उसके बारे में थोड़ा कौतूहल जगा, तो उन्होंने एक सिंपल एक्सपेरिमेंट किया। और मैं ये इसलिए जानता हूं क्योंकि मेरी मिलिंद वाटवे से बात भी हुई है, उन्होंने मुझे पर्सनली ये चीज़ें बताई हैं। उसके अलावा उन्होंने जो जो काम किया था उसका एक पेपर उनने छापा है एक बहुत प्रतिष्ठित जर्नल में, तो वो पेपर भी मैंने पढ़ा है। तो वो काम ये था कि अगर ग्रीन बीटर को आप देखें तो आप धीरे धीरे ये जान जाएंगे कि ये व्यक्ति अपना घोंसला, जो जैसे नदी है तो नदी नदी के किनारा जो उठा हुआ होता है, जैसे कि एक नीचे की तरफ एक नदी बह रही है और बाकी इतना किनारा है ऊपर और दूसरी तरफ भी, तो उन किनारों का जो क्ले है उस क्ले में ये अपना घोंसला बनाते हैं। घोंसला कुछ नहीं होता है, छेद होता है अंदर, गहरा छेद होता है। और नदी की भी जरूरत नहीं है, कहीं पे भी इनको अगर इस तरीके की संरचना मिले कि मिट्टी की जमीन ऐसी उठी हुई है काफी और उसमें ऐसी सपाट जगह है ढलान पे, तो उसमें भी वो यही करते हैं। तो मिलिंद वाटवे का जो एक्सपेरिमेंट था वो ये था, क्योंकि दूसरी चीजें देखते देखते उनको ये, उनके मन में भी ये शंका थी कि ये जो पक्षी है ये शायद दूसरों का दिमाग पढ़ने के काबिल है। तो जो एक्सपेरिमेंट इनने किया वो ये था कि मान लीजिए यहाँ पे उस ग्रीन बीटर का घोंसला है, और ग्रीन बीटर की एक आदत होती है कि उस घोंसले के पास में जो भी वृक्ष होता है उसकी एक टहनी पे बैठता है और उसके बाद वहां से वो अपने घोंसले पे जाता है, और वो उसी टहनी पे बैठता है, जब दोबारा आता है तब भी उसी टहनी पे बैठता है, वो टहनियां नहीं बदलता, वो उसी टहनी पे बैठेगा। तो जो एक्सपेरिमेंट था वो ये था कि जैसे ये घोंसला है मट्टी में और इधर एक टहनी पे वो ग्रीन बीटर बैठा हुआ है, तो एक तरफ एक व्यक्ति को खड़ा करो, तो ऐसा खड़ा करो जिससे उसको दोनों दिखे, पक्षी भी दिखे और जो घोंसला है वो भी दिखे। और दूसरी तरफ एक व्यक्ति को खड़ा करो, उसको पक्षी तो दिखे लेकिन जो घोंसला है और ये नंबर दो के बीच में एक कुछ ऐसी चीज हो जो कि सीधा उसको घोंसला ना दिख पाए। तो ऐसे दो व्यक्ति खड़े कर दो, एक नंबर एक जिसको दोनों दिख रहे हैं और नंबर दो जिसको सिर्फ पक्षी दिख रहा है और उसको घोंसला नहीं दिख रहा है। तो जब ये करो, इसके बाद अपना Observation करो, तो आप ये पाते हैं कि अगर नंबर वन को आपने आपने खड़ा किया जिसको पक्षी और घोंसला दोनों दिख रहे हैं, तो ग्रीन बीटर का घोंसले पे आने का जो समय है, जितनी बार वो घोंसले पे आता है वो कम हो जाता है। तो अगर वो पहले चार बार आता था तो अब दो ही बार या एक ही बार आता है। और ये चीज आप बार बार रिपीट करो, क्योंकि एक बार करने से कुछ नहीं होता। तो आप यही पाते हो। जबकि अगर आप दूसरे पोजीशन पे व्यक्ति को खड़ा करो जहां से घोंसला नहीं दिखता, सिर्फ पक्षी दिखता है, तो पक्षी उतनी ही बार घोंसले पे आता है जितनी बार बिना व्यक्ति के आता था। ये अंतर बिल्कुल साफ है और कई बार आप ये चीज रिपीट करिए तब आपको समझ में आता है कि ये अंतर है। फिर इसके पहले कि मैं इस अंतर के बारे में और बात करूं, आप सभी को नमस्ते, राम राम। भगवान करे आपका दिन शुभ हो और भगवान करे कि आपको ये कहानी पसंद आए। तो अब अंतर तो साफ है। अब अगर आप इसके बारे में सोचें तो निष्कर्ष बिल्कुल साफ है कि ये जो पक्षी है वो ये समझ सकता है कि दूसरे के दिमाग में क्या चल रहा है। पहला व्यक्ति चूंकि घोंसला देख सकता है और पक्षी भी देख सकता है, तो अगर ये पक्षी बार बार उस घोंसले में जाता रहे तो उसका परिणाम दूषित हो सकता है, क्योंकि इसको मालूम है कि यहाँ घोंसला है, तो इसलिए वो कम आता है। और दूसरा व्यक्ति जिसको घोंसला नहीं दिख रहा, सिर्फ पक्षी दिख रहा है, तो वो चूंकि घोंसला नहीं देख सकता है इसलिए उसके मन में तो कोई दूषित परिणाम हो ही नहीं सकते, तो उसके रहते हुए भी ये बार बार जाता है घोंसले पे, कोई प्रॉब्लम नहीं। और इसको मिलिंद वाटवे जी ने जो इसका इंटरप्रिटेशन किया, जो निष्कर्ष किया, वो ये था कि ये जो पक्षी हैं इनके पास में, जिसको इंग्लिश में थियरी ऑफ माइंड कहा जाता है, साइंस का शब्द है, इस परिभाषा है, कि वो थियरी ऑफ माइंड इनके पास है। थियरी ऑफ माइंड का मतलब ही यही होता है कि आप दूसरे के मन पढ़ सकें।
तो वाटवे जी से ही बात करके मुझे ये भी समझ में आया कि वो जो इंडियन रोलर का जो बर्ताव था और कौवों का जो बर्ताव था, वो सब इसी तरीका का है। तो इन इन तीनों पक्षियों के पास में थ्योरी ऑफ माइंड है, ये दूसरे के दृष्टिकोण से सोच सकते हैं। और ये बात सिर्फ इतनी नहीं है, क्योंकि एक फैमिली होती है पक्षियों की जिसको कहा जाता है कॉर्विडी। तो ये जो पक्षी हैं इसमें कॉर्विड्स में ग्रीन बीटर का समावेश नहीं है, लेकिन इंडियन रोलर और कौवे वो दोनों कॉर्विड्स हैं और और भी कॉर्विड्स हैं। एक कॉर्विड होता है जिसे हिंदी में क्षमा कहा जाता है और इंग्लिश में ओरिएंटल मैगपाई है। बहुत बोलता भी है और बहुत स्वीट बोलता है, लेकिन ये पक्षी इतना दिमाग का इसका वजूद है कि इसमें सेल्फ कॉन्शियसनेस होती है, जो कि बहुत कम जानवरों में पाई जाती है। अगर आप बाकी किसी पक्षी के सामने आईना अगर आप रखें तो वो दूसरा पक्षी पागल हो जाता है, वो बार बार उस आईने को चोट चोट मारता है। और कई बार तो हमने ये भी देखा है कि हमारे सामने उसने इतनी चोंच मारी कि वो खून निकलने लगा उसका। और उसी तरह ज़्यादातर प्राणी जिन अगर आप उनके सामने आईना रखो तो उनको आईने से ये समझ में नहीं आता कि ये हम ही हैं। उस आईने में जो अक्स दिखता है उसको वो दूसरा जानवर ही समझते हैं और उस हिसाब से आक्रमण भी करते हैं। लेकिन ओरिएंटल मैगपाई के सामने अगर आप आईना रख दो तो ओरिएंटल मैगपाई उसको देखती है और उसके बाद में वो अपनी जो उसके जो फेदर्स हैं उसको संवारने लगती है, जैसे कि श्रृंगार कर रही हो। और ये करने के लिए इतना जरूरी है कि उसको ये मालूम है कि वो जो अक्स है सामने वो उसी का अक्स है। इतनी कॉन्शियसनेस उसमें होती है। तो खैर कुछ पक्षी तो बहुत दिमागी होते हैं। मैंने आपको कुछ ही पक्षियों के बारे में बताया, लेकिन इतने पक्षी हैं, न जाने कितने पक्षी बहुत सारा दिमाग रखते हों, तो हमको ज्ञात नहीं है कि उनके दिमाग कितने हैं। तो मैंने सोचा कि चूंकि मैं तब से हाथी शेर ही आपको वही कहानियों में बता रहा हूँ, तो मैंने सोचा कि आपको प्राणी जगत के दूसरे जो स्पेसिमेन हैं उनसे अवगत कराया जाए और आपसे ये कहा जाए, ये समझाया जाए आपको, या मैं इतना समझूं कि कितनी विविधता है और उस विविधता में कितने आयाम हैं जिन्हें हम नहीं जानते। एक आयाम था इन पक्षियों का। मैं ये पक्षियों की कहानी, दूसरे पक्षियों की कहानी जारी रखूंगा और आशा करता हूँ कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। खैर, आज का एपिसोड सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
वंदे मातरम।